दोस्तों नमस्कार, job information YouTube channel में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, एक नया vacancy की अपडेट लेकर के आए हैं। यह vacancy झारखंड के हाई कोर्ट की तरफ से निकल कर आई है। असिस्टेंट यानी सहायक पद के लिए vacancy आई हुई है। आप सभी कैंडिडेट जो भी इच्छुक हैं आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करनी है, पूरी प्रोसेस आपको जो है बताया जाएगा आवेदन करने का। इस पोस्ट के लिए दोस्तों देखिए सैलरी आपको जो मिलेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार आपको जो है पेमेंट दी जाएगी पर मंथ। इस vacancy के लिए qualification, age limit, apply process, selection process, आ, सारी जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो में। तो वीडियो को दोस्तों अच्छे तरीके से शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आप हमारे Telegram को ज्वाइन नहीं किए तो Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। लेटेस्ट वैकेंसियों की अपडेट मिलती रहती है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। दोस्तों देखिए vacancy की नोटिफिकेशन ये है। यहाँ पर हम लोग देखेंगे इस vacancy की पूरा डिटेल जानकारी, ठीक है। सबसे पहले हम लोग इस देख, देख लेते हैं तो vacancy जो कैटेगरी वाइज बांटा गया है। तो देखिए जनरल जो कि मतलब जनरल कैटेगरी जितने भी कैंडिडेट हैं, यहाँ पर देखिए 22 पोस्ट 22 सीट निकाला गया है। और इसमें ओमेन के लिए देखिए एक सीट जो है रिजर्व है। शेड्यूल कास्ट में देखिए छः पोस्ट है, ओमेन के लिए नहीं है इसमें। शेड्यूल ट्राइब यानी एसटी के लिए देखिए चौदह पोस्ट है, यहाँ पर ओमेन के लिए देखिए एक पोस्ट निकल कर आई है। बी सी वन में देखिए चार पोस्ट है, बी सी टू में तीन पोस्ट है, ई डब्ल्यू एस में देखिए छः पोस्ट निकल कर आई है। टोटल मिलाकर पचपन पोस्ट की vacancy है और ओमेन कैटेगरी में दो पोस्ट निकल कर आया है, ठीक है। यह vacancy दोस्तों ध्यान रखिएगा स्टार्ट हो रही है बाईस, सॉरी बीस फरवरी से देखिए फॉर्म भराना स्टार्ट हो रही है और बाईस मार्च तक आप लोग जो है फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे ऑनलाइन तरीके से। चलिए इस vacancy की क्वालिफिकेशन देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए नेम ऑफ द पोस्ट जो कि assistant for high court of Jharkhand Ranchi के लिए निकल कर आई है। पे लेवल सेवन के अनुसार आपको जो है पेमेंट दिया जाएगा चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ आपको जो है पेमेंट मिलेगी। ग्रेजुएशन कैंडिडेट जितने भी है इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। ग्रेजुएशन और इक्विवेलेंट या ग्रेजुएशन के बराबर कोई डिग्री है तो दे करके आप आवेदन कर सकते हैं। ध्यान रखिए दोस्तों आपके पास नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर में काम करने का, साथ में जो है टाइपिंग की भी जानकारी आपको जो है होनी चाहिए। चलिए देखते हैं दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में और क्या-क्या देखिए बताया गया है। ध्यान रखिए दोस्तों candidate must have knowledge of working on computer with, देखिए with sound knowledge of typing on computer. Minimum typing speed देखिए 20 वर्ड पर मिनट। ध्यान रखिए दोस्तों आपका जो है टाइपिंग स्पीड होना चाहिए 20 वर्ड पर मिनट होना चाहिए, जो कि कंप्यूटर पर ये होनी चाहिए। देखिए age Limit हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। age Limit देखिए कैंडिडेट मस्ट भी देखिए 21 साल आपका जो है कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है, और 35 साल से आपका देखिए ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। इसमें देखिए एज में छूट दिया गया है, जैसे कि अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी जो है कैंडिडेट 35 वर्ष तक आवेदन कर सकेंगे। सैंतीस वर्ष तक देखिए B C one B C two category वाले कैंडिडेट जो है आवेदन कर सकेंगे। अड़तीस वर्ष ध्यान रखिएगा फीमेल कैटेगरी जितने भी है, जैसे कि जनरल हो, ई डब्ल्यू एस हो, B C one B C two female candidate अड़तीस वर्ष तक आवेदन कर सकते हैं। देखिए S C S T male female दोनों के लिए जो है चालीस वर्ष तक रखा गया है मैक्सिमम age Limit. और एज की कैलकुलेशन एक एक दो हज़ार चौबीस के अनुसार किया जा रहा है। और ध्यान रखिएगा पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को यहाँ पर जो है दस साल का एक्स्ट्रा छूट दिया गया है।
देखिए दोस्तों, इसमें आपका जो है सिलेक्शन कैसी होगी, तो ध्यान रखिएगा इसमें आप लोग को जो है मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। कैसे, तो रिटर्न टेस्ट होगी, पर्सनैलिटी टेस्ट होगी और वाइवा वॉइस टेस्ट, इनके माध्यम से जो है आप लोगों का सिलेक्शन लिया जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा रिटर्न टेस्ट, पर्सनैलिटी टेस्ट और वाइवा वॉइस टेस्ट, ये तीन टेस्ट से आप लोग को जो है गुजरनी होगी। इन टेस्ट के माध्यम से आपका जो है सिलेक्शन लिया जाएगा। इसमें कोई टाइपिंग टेस्ट का आपको जो है नहीं बताया गया है, टाइपिंग टेस्ट वगैरह जो इसमें जानकारी नहीं दी गई है। ठीक है, सिर्फ आपका जो है जानकारी आपको जो है होनी चाहिए। दोस्तों ध्यान रखिएगा, जब आप एप्लीकेशन को आवेदन करेंगे यानी फॉर्म को जब आप भरेंगे, इसमें आपको जो है इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि लेटेस्ट स्कैन जो फोटोग्राफ सिग्नेचर आपका चाहिए। ठीक है, फोटोग्राफ मतलब पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और सिग्नेचर आपको देना पड़ेगा। मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट चाहिए डेट ऑफ बर्थ प्रूव करने के लिए। ठीक है, उसके बाद जो कि बताया गया है यहाँ पर देखिए, provisional original certificate of graduation और इक्विवेलेंट डिग्री, यानी ग्रेजुएशन और इसके बराबर जो डिग्री आप देंगे उसके लिए आवेदन ग्रेजुएशन का जो है सर्टिफिकेट चाहिए आप लोगों से जो मांगी जाएगी। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है देखिए डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी डीसीए का सर्टिफिकेट चाहिए, एटलीस्ट सिक्स मंथ का आपका जो है सिक्स मंथ का कंप्यूटर एप्लीकेशन या फिर डीसीए का जो सर्टिफिकेट है कंप्यूटर का वो आपको जो है देनी पड़ेगी, कम से कम छः महीना का कोर्स। ठीक है, तो ये सब आपको जो है देना अनिवार्य रहेगा। दोस्तों देखिए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए कितना फ़ी लग रही है, तो फ़ी इसमें देखिए आपको जो है पाँच सौ रुपये देनी पड़ेगी। यहाँ पर देखिए general E W S B C one P C two category को जो है पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा और एक, एक सौ पच्चीस रुपये देखिए S C S T candidate को देनी पड़ेगी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट जितने भी हैं पेमेंट आपको जो है नहीं लगेगी। और ध्यान रखिए दोस्तों, आपको जो है ऑनलाइन तरीके से आवेदन करनी है। आवेदन का लिंक जो है बीस फरवरी को एक्टिवेट होगी और बीस फरवरी से आप जो है फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। नोटिफिकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है। धन्यवाद।